हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अदनान है। मैं PythonTradingSeries के एक और एपिसोड के साथ आपके सामने हाजिर हूँ। आज जो हम वो चीज़ डिस्कस करना चाह रहे हैं वो टॉपिक है trends. हमारा एजेंडा ये है कि trends की डेफिनेशन क्या है, टाइप्स क्या है और trends को किस तरह हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं। चलिए आते हैं पहले टॉपिक पे कि ट्रेंड, ट्रेंड होता क्या है, what is a trend. Trend represents a general direction in which a price of an asset move. Trend जिसको हम उर्दू में रुझान भी कहते हैं, तो ये हमें ट्रेंड बताता है कि जो एक सर्टेन स्टॉक है वो किस डायरेक्शन में जा रहा है एक ख़ास मुद्दत के अंदर। बस ये है ट्रेंड की डेफिनेशन। अब हम डिस्कस करते हैं टाइप्स ऑफ trends. तीन टाइप के होते हैं, जैसे का अप ट्रेंड, डाउन ट्रेंड और साइडवेज। अप ट्रेंड मतलब जो ऊपर की तरफ जा रही है प्राइस, डाउन ट्रेंड की तरफ जो नीचे की तरफ जा रही है, और साइडवेज का मतलब इस पर अप एंड डाउन ऊंचे नीचे फ्लक्चुएशन हो रही है, तकरीबन बराबर बराबर है। Up and up and down trend के मज़ीद हम इसको डिवाइड कर सकते हैं दो पार्ट्स में। अप ट्रेंड में है higher highs and higher lows और डाउन ट्रेंड में lower highs and lower lows. Higher highs क्या होता है? In up trend each peak और higher point is higher than the previous one, यानी कि वो जो एक पीक बन रही होती है, इसको उर्दू में चोटी भी कहते हैं, पहाड़ की चोटी, तो वो हर जो हाई एक सेट ऑफ कैंडल्स का हाई बन रहा होता है उसका अगला जो होता है वो उससे भी ज़्यादा होता है। मैं रिपीट करता हूँ, हम जो एक सेट ऑफ कैंडल्स देख रहे होते हैं, जो ग्रीन कैंडल्स होती हैं, उसकी जो नेक्स्ट कैंडल्स आ रही होती हैं वो उससे ज़्यादा ऊंची होती है, यानी उससे ज़्यादा हाई होती हैं। तो इससे पता चल रहा होता है कि मुसलसल तेज़ी है, लोग जो हैं वो शेयर को बाय कर रहे हैं। एक मिसाल के तौर पे पाँच रुपये का ख़रीदा, अगला ख़रीदा पाँच, थोड़ी देर पाँच मिनट बाद, अगर पाँच मिनट का चार्ट है तो पाँच मिनट का ख़रीद, पाँच रुपये का ख़रीदा पाँच बजे, नौ बजे, नौ बज के पाँच पे उसकी प्राइस हो गई है पाँच छः रुपये हो गई है और नौ बज के दस पे हो गई है लेट्स से सात रुपये। तो मुसलसल प्राइस बढ़ती चली जा रही है। हाई लोस क्या है, इसको थोड़ा समझें। It refers to an upward trend. ये भी एक अपवर्ड ट्रेंड होता है। इसमें प्राइस जो होती है उसमें creates a new low that is higher than the previous low. देखिए, एक तो मैंने ऊपर बताया कि बस ऊपर चढ़ा चला जा रहा है, ग्रीन ग्रीन आया जा रहा है, तमाम कैंडल्स है, रेड आ नहीं रही। लेकिन इसमें इस वजह हाई लोस पे क्या होता है कि बीच में थोड़ी रेड कैंडल्स भी आ गई हैं, यानी कि लोगों ने बेचा है। अच्छा, अब जो बेचा है तो ऑफकोर्स वो थोड़ी प्राइस गिरी है। तो ये कह रहे हैं कि it refers to an upward trend which in which the price creates a new low that is higher than the previous low. मिसाल के तौर पे सात रुपये तक गया था, अब नौ बज के पंद्रह मिनट पे, नौ बज के पंद्रह मिनट पे वो साढ़े छः रुपये का हो गया, नीचे आया, लेकिन फिर ऊपर गया, फिर थोड़ा नीचे आया। तो इसमें क्या होता है कि लो जो होता है creates a low, new low that is higher than the previous low. Price बढ़ भी रही है और गिर भी रही है, ऊपर ट्रेंड जा रहा है, थोड़े बहुत बेचने वाले हैं उसको बेच भी रहे हैं, शॉर्ट सेलर है, हो सकता है वो सेल कर रहे हो, लेकिन तब भी प्राइस ऊपर जा रही है। अभी भी जो पल्ला भारी है वो ख़रीदने वालों का है, तो इसलिए हायर लोज हो रहा है। थोड़ा बीच में कुछ बिचता है, फिर लोग ख़रीदते हैं, वो ऊपर जाए जा रहा है, जाए जा रहा है, थोड़ी बहुत फ्लक्चुएशन आ रही है, रेड रेड कैंडल्स आ रही हैं, तो उससे क्या हो रहा है कि थोड़ा बहुत लोग बेच भी रहे हैं। तो ये जो पैटर्न होता है इसको हायर लोज कहते हैं। ऊपर वाले में होता है बस ख़रीदारी है, जो बेचने वाले हैं उनका पल्ला जो है भारी नहीं है, वो बहुत कमज़ोर है। हायर लोज में क्या होता है कि जो बेचने वाले हैं वो थोड़ी जान पकड़ रहे हैं, वो बेचने की कोशिश करते हैं, लेकिन अभी भी पल्ला भारी है किसका, ख़रीदने वालों का। तो ये हायर लोज। नेक्स्ट है डाउन ट्रेंड, बिल्कुल इसका अपोजिट है। इसमें क्या होता है कि नीचे की तरफ जा रहा होता है। लोअर हाइस क्या होता है कि ईच पीक और high point is lower than the previous one. इसमें पल्ला भारी होता है किसका, बेचने वालों का, कि बेचने वाले धड़ाधड़ बेचे जा रहे हैं। बेचा किसी ने दस रुपये तक चला गया था मिसाल के तौर पर कोई शेयर, अब उसको बेचा नौ रुपये पर आया, अगली एक चंद थोड़ी देर बाद फिर चंद लोग आए उन्होंने इसको मज़ीद इसको बेचा, ये साढ़े आठ पे गया, मज़ीद बेचा आठ पे गया, इस तरह गिरता चला जा रहा है। तो हर लो जो है, हर नेक्स्ट लो जो हाई, जो हर नेक्स्ट लो की जो कैंडल है उसकी जो हाइट है ना वो पिछली वाली से ज़्यादा है, यानी कि बहुत ज़्यादा तादाद में गिरता चला जा रहा है। लोअर लोज क्या है, each low point during a down trend is lower than the preceding low. The highlights the pattern of, ये क्या होता है कि इसमें क्या होता है कि हर लो लोअर लो से क्या होता है कि एक बेचा, लेकिन दूसरा लो जो बेच रहा है ना उसकी जो साइज़ है कैंडल की जो हाइट है वो थोड़ी कम है, अगली बेचा फिर कम है, अगली बेचा फिर कम है। तो इससे ये पता चलता है कि ये मुसलसल बिक भी रहा है लेकिन बेचने की थोड़ी कमज़ोरी पकड़ है, अभी भी बेरिश ट्रेंड, लेकिन ये थोड़ी सी कमज़ोरी पकड़ रहा है। तो क्या कह रहा है, each low point during downward trend is lower than the preceding low, this high pattern of decreasing price. Price गिर रही है indicating a strong selling bias. Strong selling bias यानी कि बिक तो रहा है, अभी बिक रहा है, लेकिन उसकी जो वो है क्या कहते हैं स्ट्रेंथ जो है वो प्रीवियस से ज़्यादा है। ऊपर वाला बुलिश सेंटीमेंट होता है, नीचे वाला बेरिश सेंटीमेंट होता है। अच्छा बाय द वे ये तो अभी आपको तस्वीर जब मैं आगे दिखाऊंगा, इसकी तस्वीर भी दिखाऊंगा, आपको ज़्यादा समझ में आएगा कि अप ट्रेंड डाउन ट्रेंड, तो टेक्स्ट लिखा हुआ है, आपको हो सकता है अभी दिमाग नहीं समझ में आ रहा है क्या बोल रहा हूँ मैं, लेकिन आप तस्वीर में देखेंगे आपको मज़ीद समझ में आएगा। आगे डेमो दूंगा इसको किस तरह नज़र आता है, तो उसमें आपको ज़्यादा क्लियर होगा। नेक्स्ट क्या है, साइड वेज, कि price moves within a defined range without a clear upward upward और डाउनवर्ड मूवमेंट, यानी कि इससे पता नहीं चल रहा होता है कि ऊपर जा रहा है नीचे जा रहा है, एक तरह समझो एक स्टैटिक सी होती है। तो ऐसे मौके पर होता है कि आप प्रेफर इसको ना सेल करें।
Trends किस तरह नज़र आते हैं, ये मैंने ट्रेडिंग व्यू से चार्ट लिया टेस्ला का। आप ये देखो, ये चार्ट आ रहा है, ये चार्ट आ रहा है, अब जो सेट्स ऑफ चार्ट आ रहे हैं, ये देखो पहले ट्रेंड लाइन, ट्रेंड लाइन होती, मैं इसको एक्चुअली मुझे इसको यहाँ मूव करना चाहिए। हाँ, अब आ गया सही। Identifying trends, वो मैंने पहले पिछली आगे वाली पहले लगा दी थी। Identifying trends, trends को हम आइडेंटिफाई किस तरह करते हैं, दो तरीके होते हैं, Trendlines के थ्रू और दूसरा होता है मूविंग एवरेज। तो दोनों के ज़रिए आपको पता चल जाता है कि आया ट्रेंड ऊपर की तरफ जा रहा है या नीचे की तरफ जा रहा है। मूविंग एवरेज क्या होता है? मूविंग एवरेज एक्चुअली एक मैथमेटिकल वो तरीक़ा है मालूम करने का कि आया जो ट्रेंड है ऊपर की तरफ जा रहा है नीचे की तरफ जा रहा है। मूविंग एवरेज क्या होता है, मिसाल के तौर पे सौ कैंडल्स हैं और आप एवरेज लेना चाह रहे हो मूविंग एवरेज ट्वेंटी का, तो हर बीस कैंडल का क्लोज प्राइस का एवरेज लिया जाता है। तो इस तरह पाँच टिक्स आ गई, सौ थी बीस बीस की पाँच आ गई। तो इसके ज़रिए हमें पता चल जाता है कि आया पिछला एवरेज जो है कि वो ट्रेंड ऊपर की तरफ जा रहा है या नीचे की तरफ जा रहा है। Trends किस तरह नज़र आते हैं, मैंने ट्रेंड लाइन बता दिया आपको। ये ट्रेंड लाइन की एग्जांपल्स हैं। इसमें आप देख सकते हैं ये टेस्ला का है, ये मैंने चार्ट लिया हुआ है। इसमें आप देख सकते हैं कि ग्रीन वाली भी है और रेड वाली भी है। ये जो अप ट्रेंड लिखा हुआ है, देखो मैंने ट्रेंड लाइन बनाई है, यहाँ पे ये ट्रेडिंग व्यू में ऑप्शन होता है किस तरह ट्रेंड लाइन बनाने का। ये एक सीधी ट्रेंड लाइन होती है, डायगोनल लाइन खींची जाती है फोर्टी फाइव के एंगल पर, उसको ट्रेंड लाइन कहते हैं। तो आ, वो पॉजिटिव फोर्टी फाइव भी हो सकता है, नेगेटिव फोर्टी फाइव भी हो सकता है। तो ये पॉजिटिव फोर्टी फाइव है, ये बता रहा है कि यहाँ से शुरू हुआ, ऊपर गया, थोड़ा नीचे गया, फिर ऊपर गया, ऊपर गया, यहाँ तक के बता रहा है Upward Trends है। ये हायर हाइस, ये था, हाई हुआ, हाई हुआ, हाई हुआ, हाई हुआ। अच्छा, इसी में हायर हाई आया, फिर लो हुआ, तो ये इस तरह हायर हाइस हायर लोस कर रहे होते हैं। ये डाउन ट्रेंड है, इसमें देखो यहाँ से गिरना शुरू हुआ, ये गिरा, ये गिरा, ये गिरा, मज़ीद गिरा, मज़ीद गिरा, मज़ीद गिर गया, यहाँ पे आके बिल्कुल ही गिर गया। तो इसमें लोअर लोस, लो हुआ, लोअर लोस, ये लोअर लोस, लोअर लोस, ये लोअर लोस। ये एग्जाम्पल है हायर हाइस और हायर लोस की, लोअर हाइस की और लोअर लोस की। और ये अप ट्रेंड को बता रहा है ग्रीन वाला, रेड वाला डाउन ट्रेंड को बता रहा है। कलर आप कोई भी चुन सकते हो। ये साइडवेज है, ये टेस्ला का ही है। इसमें साइडवेज ये है कि इसमें कुछ पता नहीं चल रहा है इस ख़ास मुद्दत में। मैं अब फिर वो कह रहा हूँ, ट्रेंड जो होता है एक ख़ास मुद्दत की में आप देखते हैं, पूरा अभी आप देखोगे तो आपको लगेगा ये तो नीचे गिर गया बिल्कुल, लेकिन मैं इसे ख़ास ट्रेंड इस रेंज में देख रहा हूँ। इस रेंज में क्या है, इस रेंज में बता रहा है कि ये जो है ये जो है एक साइड वेज में चल रहा है और ऊपर इसमें हम कुछ डिसाइड नहीं कर सकते आया बेचें या ख़रीदें। इसी चीज़ को मैं वेबसाइट पे दिखा देता हूँ ट्रेडिंग व्यूज़ की। ये ट्रेडिंग व्यूज़ की वेबसाइट है, यही चीज़ है। इसको ये देखो आप, मैं इसको अगर मूव करूँ यहाँ पे, ये देखो, ये कैंडल थी, ये हाई गया, थोड़ा हाई गया, higher highs, higher highs, higher highs, higher lows आया बीच में, फिर हायर हाइज आया, तो ये आपको अप ट्रेंड का बता रहा है। ये डाउन ट्रेंड का है, लो हुआ, lower lows, lower lows, lower highs, lower lows, lower highs, lower lows, lower lows, ये आपका डाउन ट्रेंड का बता रहा है। इसको मैं अगर इस तरफ मूव करता हूँ, इसको लेफ़्ट पे मूव किया, ये आप देख सकते हो ये साइडवेज है, वही वाला चार्ट है जो मैं दिखाया। ये देखो आया, ऊपर चढ़ा, थोड़ा नीचे आया, फिर लोज हाई, लोज हाई, तो ये काइंड ऑफ पैरेलल में चल रहा होता है, तो इसको कहते हैं साइडवेज। तो आमतौर पे इसमें ट्रेडर्स प्रेफर करते हैं कि भाई आराम से बैठो, ना बेचो ना ख़रीदो, तो वो प्रेफर करते हैं इस चीज़ को। तो ये था Trendlines. तो मैं इसको अगर मूव रिमूव करता हूँ यहाँ से, और अब हम देखते हैं, अ, उसको मूविंग एवरेज को। मूविंग एवरेज को वैसे तो मैं, अ, अलग उसमें कवर करूँगा, लेकिन मैं एक मूविंग एवरेज एक्सपोनेंशियल दिखाता हूँ, moving average simple, simple moving average लगा देता हूँ मैं। ये देखो, ये आप देख रहे हैं ब्लू लाइन जा रही है। मूविंग एवरेज आपको ये बता रहा होता है कि आपको ये पिछली जितने का मूविंग एवरेज लगा, सर्टेन उसका एवरेज लेकर सर्टेन पिछली कैंडल्स का और उसकी वैल्यू बता रहा है, ठीक है। अब ये ब्लू लाइन जा रही है, हम इसको मज़ीद आगे डिस्कस करेंगे, मैं भी इसको यहाँ पर डिस्कस सिर्फ दिखाने के लिए फॉर एग्जांपल कर रहा हूँ। ये आपकी लाइन एक आपको बता रही है कि रुझान क्या जा रहा है, ट्रेंड क्या जा रहा है। ये स्मूथ कर रहा होता है, नॉइज़ को ख़त्म कर रहा होता है, पिछला इस तरह करके आपको मूविंग एवरेज बता रहा होता है। बाद में डिस्कस करेंगे, अभी सिर्फ रिप्रेजेंटेशन बताना था किस तरह नज़र आता है। तो ये था मूविंग एवरेज, हमने देखा ट्रेंड लाइन और मूविंग एवरेज। और अगली वीडियो में, अ, हम डिस्कस करेंगे, अ, उसके बारे में कि सपोर्ट और रेजिस्टेंस क्या होती है। आपको ट्रेंड लाइन का पता चल गया, ट्रेंड क्या होती है। अगली वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Support and Resistance के बारे में। तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।